नमस्ते, welcome to my channel आओ अंग्रेजी सीखें, LetsLearnEnglish। रोजाना बोले जाने वाले वाक्य sentences used in daily life में आज हम ऐसे शब्द सीखेंगे जो कि हमें यह बताते हैं कि कोई काम कैसे हुआ है। इसको हम इंग्लिश में एडवर्ब ऑफ मैनर्स बोलते हैं। तो कोई काम हमने कैसे किया है ये देखने के लिए चलिए यहाँ पे मैंने शब्द लिखे हैं, उसका हम वाक्य में प्रयोग देखते हैं। अच्छा यानी वेल, वह अच्छा लिखता है, ही राइट्स वेल, मतलब कैसा लिखता है? अच्छा लिखता है, तो राइट्स वेल। जल्दी से यानी क्विकली, कुत्ता जल्दी से गेंद के पीछे भागा, the dog ran quickly after the ball. कैसे भागा? Quickly. The dog ran quickly after the ball. धीरे से यानी स्लोली, वह धीरे से उठ खड़ी हुई, शी स्टूड अप स्लोली। कैसे खड़ी हुई? धीरे से, स्टूड अप स्लोली। खुशी से यानी हैप्पीली, उन्होंने खुशी से खाना खाया, they ate the food happily. कैसे खाया? हैप्पीली, खुशी से खाया, they ate the food happily. उदासी से सैडली, उसने उदास होकर ऊपर देखा, शी लुक्ड अप सैडली। कैसे देखा? सैडली, उदासी से। हम्म, गुस्से से एंग्रीली, उसने गुस्से से पूछा, ही आस्क्ड एंग्रीली। कैसे पूछा? गुस्से से, आस्क्ड एंग्रीली। जोर से लाउडली, वह जोर से गाता है, ही सिंग्स लाउडली। कैसे गाता है? लाउडली, जोर से गाता है, ही सिंग्स लाउडली। प्यार से लविंगली, केक को प्यार से बनाया गया था, the cake was made lovingly. कैसे बनाया था? लविंगली, प्यार से बनाया था, the cake was made lovingly. नरमी से सॉफ्टली, वह नरमी से बोलती है, शी स्पीक्स सॉफ्टली। कैसे बोलती है? नरमी से। आइए एक बार सारे वाक्य फिर से दोहराते हैं। He writes well, the dog ran quickly after the ball, she stood up slowly, they ate the food happily, she looked up sadly, he asked angrily, she sings, he sings loudly, the cake was made lovingly, she speaks softly. अगर आपको अच्छा लगा है मेरा वीडियो तो इसे लाइक शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरे साथ घर बैठे इंग्लिश सीखिए। थैंक।